Hello beautiful souls, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आप लोगों के लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि September 2024 के लिए है। आज की रीडिंग एरीज यानी कि मेष राशि वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। ये रीडिंग कहीं ना कहीं आप सबके साथ रेजोनेट जरूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। आइए जानते हैं एरीज पीपल, ये महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। ये जो September का महीना है ये जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर पेज ऑफ फायर का कार्ड है। The next card over here is king of cups का कार्ड है। The next card over here is five of cups का कार्ड है। The next card is eight of pentacles का कार्ड है। The next card over here is ten of swords का कार्ड है। The next card is the star का कार्ड है। The next card over here is ace of fire का कार्ड है। The next card over here is knight of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। एरीज पीपल, आप लोग ये बात तो बेहतर जानते होंगे कि आप एक फायर साइन पर्सनालिटी हैं, बट इस पूरे महीने में आप एक एयर साइन पर्सनालिटी की तरह बिहेव करने वाले, मतलब आपकी जो एनर्जीज हैं वो उतनी ज़्यादा स्टेबल एनर्जीज नहीं रहेंगी, बल्कि आप गो विद द फ्लो की एनर्जीज के साथ आगे बढ़ना ज़्यादा पसंद करेंगे। इस महीने में अपने स्लीपिंग पैटर्न का आपको खास ध्यान रखना है। मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि रातों को देर तक आप जागने वाले हैं, जिसकी वजह से आपकी नींद तो खराब होगी ही, साथ में आपकी हेल्थ पर भी इम्पैक्ट पड़ सकता है। रात को देर तक कुछ भी चीज़ें सोचने से उस चीज़ को लेकर आपके अंदर एक अनजान सा फियर डेवलप हो जाएगा। ठीक है, आप वर्स्ट से वर्स्ट चीज़ें सोचने लगेंगे, आप खुद से ही कुछ अनुमान लगाने शुरू कर देंगे, जिससे कि आपकी जो चिंता है वो और ज़्यादा बढ़ने वाली है। ठीक है, आपको रात का एक पर्टिकुलर पैटर्न बनाना होगा September के महीने में। आपकी नाइट की एक अच्छी रूटीन होनी चाहिए। अपने थॉट्स को रिफोकस करते हुए आपको अपने आप को एक काम माहौल में डालना है ताकि आप बहुत अच्छे तरीके से सो पाएं। आपका सोने का टाइम September के महीने में फिक्स्ड रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक है, इस महीने में डायरेक्शनल चेंज की एनर्जीज नजर आ रही हैं और ये जो डायरेक्शन का चेंज होगा ये बहुत ही अच्छा आपके लिए साबित होगा। आप इस नई डायरेक्शन में बढ़ते हुए काफ़ी ज़्यादा एंथुसियास्टिक होंगे, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होंगे, अपनी क्रिएटिविटी के साथ ही आप आगे बढ़ पाएंगे। थोड़े से इम्पेशेंट आप रहने वाले हैं। ठीक है, नई एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी तो उससे आप उस एनर्जी को ज़्यादा पसंद करेंगे। अपनी क्रिएटिविटी को बाहर निकलने दीजिएगा, वो चीज़ें कीजिएगा जिन चीज़ों को लेकर आप पैशनेट हैं और एक काम अगर आप स्टार्ट करते हैं तो उस काम को कम्प्लीटली ख़त्म कर लीजिएगा और उसके बाद दूसरे काम में हाथ डालिएगा। ठीक है, the next card over here is king of cups का कार्ड है। इस महीने में इमोशनली आप अपने आप को किसी के सामने भी खोलकर नहीं रखने वाले। आपको ऐसा लगेगा कि सामने वाला पर्सन आपके इमोशंस को नहीं समझ सकता है या फिर सामने वाला पर्सन आपके इमोशंस का मजाक उड़ा सकता है, बट यहाँ पर थोड़े से आप गलत है। कुछ लोग ऐसे भी हैं आपके अराउंड जो आपकी बातों को समझ सकते हैं। आपको खुद ये परखना होगा कि किन लोगों पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं और किन लोगों पर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। इस महीने में आपको लेकर बहुत सारे लोग बहुत अच्छी इंटेंशंस रखेंगे, ठीक है, और आप अपने आप को अगर किसी इमोशनल टर्मोइल में महसूस करें तो किसी काउंसलर के पास आप जा सकते हैं। इस महीने में आपको चैरिटी भी करनी चाहिए। यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में आपको एक फीलिंग ऑफ लॉस होगी। आपको ऐसा लगेगा जिस हिसाब से आप चीजें चाहते हैं आपके लाइफ में होना, वैसे चीजें नहीं हो रही हैं। लेकिन आपको ये बात समझनी होगी कि जिस तरीके से चीजें हो रही हैं वो आपकी बेहतरी के लिए ही हो रही हैं। हर चीज के पीछे कोई ना कोई कारण छुपा हुआ होता है, उस कारण को ढूंढने की कोशिश करनी है आपको और हर एक चीज के पीछे कोई ना कोई हिडन ब्लेसिंग होती है, उसे जानने की कोशिश कीजिएगा। इस फीलिंग ऑफ लॉस वाली एनर्जी को आपको कट करना है। यहाँ पर eight of fire sorry eight of pentacles का कार्ड है। इस महीने में आप बहुत ही बारीकी से हर एक चीज के ऊपर मेहनत करने वाले हैं, हर एक चीज को बारीक तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। आप जो अपनी तरफ से आपका इनपुट होगा वो हर एक चीज में हंड्रेड परसेंट होगा। आप हर एक चीज को डिटेल से जानेंगे, समझेंगे, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करेंगे। इस महीने में आप अपना कोई मेंटोर फाइंड आउट करने की कोशिश करने वाले हैं और कोई अच्छा मेंटोर आपको मिलेगा भी। यहाँ पर टेन ऑफ स्पोर्ट्स का कार्ड है। इस महीने में कोई एक ऐसी सिचुएशन है आपकी लाइफ की जो खत्म होने वाली है और जिस तरह से वो सिचुएशन खत्म होगी ना, उससे आपको ज्यादा कोई खुशी नहीं मिलने वाली है, ना ही आप ज्यादा दुखी होंगे। ठीक है, मिक्स्ड रिएक्शंस आपके रहने वाले हैं, बट इस सिचुएशन के खत्म होने से आपकी लाइफ में खुशियों का दरवाजा खुलता हुआ नजर आ रहा है।
आप बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड महसूस करेंगे। आपकी कोई एडिक्शन ओवरकम हो सकती है। आपकी लाइफ के अंदर ना आप खुद बहुत ही मेलोड्रामिक रिएक्शंस देने वाले हैं, ठीक है। जो चीज़ें जिस तरह से ख़त्म हो रही हैं होने दीजिए, एटलीस्ट आपकी लाइफ का जो बर्डन है वो कम हो रहा है, उसे ख़त्म हो लेने दीजिए। और जिस नई डायरेक्शन के तरफ को आपको बढ़ने का मौका मिल रहा है उस नई डायरेक्शन की तरफ को बढ़िए। और वैसे भी मुझे यहाँ पर आपकी एनर्जी ज़्यादा अटकाव वाली नज़र नहीं आ रही है। आप ही चीज़ों को लेट गो करने की कोशिश करेंगे। आपको फ्यूचर में फेथ होगा, आपको लगेगा कि आपके सपने पूरे हो सकते हैं। पास्ट की एनर्जीज के साथ अगर आप जुड़े रहेंगे तो आप अपने सपनों को खुद धकेल रहे हैं खुद से दूर, तो ये चीज़ें आपको महसूस होंगी। कुछ ऐसे पॉजिटिव चेंजेस आपकी लाइफ के अंदर होने वाले हैं जिससे कि आपका चैलेंज भरा वक्त खत्म होता हुआ मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। जिस स्फीयर में आपको बिल्कुल ही अंधकार नजर आ रहा था वहां पर आपको उम्मीद की पहली किरण नजर आएगी। ये एनर्जी यहाँ पर नजर आ रही है। यहाँ पर एस ऑफ फायर का कार्ड है। देखिए, इस महीने में जो अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है ना, उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना इतना आसान नहीं होगा। कुछ बोल्ड चॉइसेस आपको बनानी पड़ेंगी, कुछ करेजियस स्टेप्स आपको उठाने पड़ेंगे। आपको अपनी लाइफ में एक्शन लेने की जरूरत है। वो चीजें कीजिए जिन चीजों को लेकर आप पैशनेट हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है ना कि डायरेक्शन को चेंज करना रिस्की साबित हो सकता है, तो वो रिस्क आपको लेना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। इस महीने में अपनी कोई फीलिंग्स आपके सामने रख सकता है। कोई पर्सन बहुत ही रोमांटिक वे से अपनी फीलिंग्स को आपके लिए एक्सप्रेस कर सकता है। कुछ ऐसी सिचुएशन आपकी लाइफ के अंदर क्रिएट होगी जिससे आपको बहुत ज्यादा खुशी मिलने वाली है। सडनली आपका कोई लव अफेयर स्टार्ट हो सकता है। आपके रिलेशनशिप में चेंजेस आएंगे, वो क्या चेंजेस होंगे वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। कुछ ऐसी चीजें होंगी जो आपको बहुत ज्यादा खुशी देने वाली हैं। अपनी हॉबीज पर भी आप फोकस करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि आपके अंदर किसी को लेकर कुछ फीलिंग्स हो, आप उस पर्सन के सामने अपनी फीलिंग्स को रख दें, ऐसी एनर्जी भी यहाँ पर नजर आ रही है। सो आई होप आपको आपकी जनरल एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी एरीज पीपल। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपके लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी लव लाइफ की एनर्जीज किस तरह की होंगी, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। सो, पहला कार्ड है नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is five of fire का कार्ड है। The next card is eight of swords का कार्ड है। The next card is the lovers का कार्ड है। The next card over here is justice का कार्ड है। The next card over here is queen of pentacles का कार्ड है। Then is six of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है।
एरीज पीपल, सबसे पहले मैं उन लोगों के बारे में बात करूंगी जो अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं। देखिए, इस महीने की जब शुरुआत होगी आपको अपने रिश्ते के अंदर कुछ भी पॉजिटिव नजर नहीं आएगा। आपको ऐसा लगेगा कि ये रिलेशनशिप उसी डिले, उसी पोस्टपोनमेंट की एनर्जीज में है। फिर अचानक से ना आपके पार्टनर के साथ आपका कम्युनिकेशन होगा, किसी ना किसी माध्यम के जरिए ये कम्युनिकेशन आपके साथ आपके पार्टनर करेंगे। हो सकता है किसी पर्सन के थ्रू हो, हो सकता है किसी कॉमन फ्रेंड के थ्रू हो, हो सकता है किसी रिलेटिव के थ्रू हो, मतलब कम्युनिकेशन किसी के थ्रू ही होगा। वहां पर आपको आपके पार्टनर की सिचुएशन समझ आएगी। आप लोग जब बात करना शुरू करेंगे ना तो आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े होने के पूरे चांसेस हैं। आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे, सामने वाला पर्सन अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेगा और आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ना अभी भी आपको दबाने की कोशिश कर रहे हैं। टू द लास्ट आपके पार्टनर आपके सामने सरेंडर कर जाएंगे, वो अपनी फीलिंग्स का इजहार आपके सामने करेंगे और इस रिलेशनशिप में बैलेंस एक्वायर करते हुए आप दोनों मुझे नजर आ रहे हैं। लेकिन आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल फैसले बनाने होंगे। आपके पार्टनर को लेकर आपको इमोशनल होकर डिसीजंस नहीं बनाने हैं, आपको प्रैक्टिकल होकर डिसीजंस बनाने हैं। आप अपने पार्टनर के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, नहीं बढ़ना चाहते हैं, उस चीज पर आपको बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए। अगर आप दोनों का कोई कोर्ट केस चल रहा है और आप नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं तो वहां पर आपकी कोई म्यूचुअल बातचीत हो सकती है जहां पर आपकी काउंसलिंग करके कोई आपकी मदद करेगा रीयूनियन को अचीव करने में। आपके पार्टनर और आपके बीच में सिर्फ मिसअंडरस्टैंडिंग्स ही हैं और शायद किसी तीसरे पर्सन की इस तरह की इंटरफेरेंस है कि वो पर्सन मैनिपुलेट कर रहा है, तो बातचीत के जरिए आपकी बहुत सारी चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। आप अपनी बातें अपने पार्टनर से ज्यादा मनवाने की कोशिश मत कीजिएगा, आप उनकी बात को पहले सुनिएगा। अगर आपको लगता है कि आपके पार्टनर सही बोल रहे हैं, सच बोल रहे हैं और आप उन्हें इस सिचुएशन पर माफ कर सकते हैं, उनका साथ दे सकते हैं, उनकी लाइफ में अगर अभी भी कॉम्प्लिकेशंस हैं तो उन कॉम्प्लिकेशंस को कम करने में उनकी मदद कर सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको अपने पार्टनर के साथ आगे की ओर बढ़ना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, आप अपने पार्टनर की कोई मदद नहीं कर सकते हैं, हमेशा ही आप ही अपने पार्टनर को सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं, आपके पार्टनर अपने आसपास वाले लोगों के बातों के झांसे में आ जाते हैं और बाद में आपको सफर करना पड़ता है, तो आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन कर लीजिएगा और कहकर मूव ऑन कीजिएगा। ठीक है, तो सिचुएशन आपके हाथ में है, आप जैसे आगे बढ़ना चाहते हैं आप बढ़ सकते हैं, लेकिन सिचुएशन को थोड़ा सा अनफोल्ड होने दीजिएगा। आपके पार्टनर आपके पास अगर वापस आते हैं, उन्हें बताने दीजिए कि उनकी लाइफ के अंदर क्या कुछ चल रहा है। उसके बाद आप अपनी लाइफ के रिगार्ड में फैसले बनाइएगा। जल्दबाजी में फैसला नहीं बनाना कि बाद में आपको रिग्रेट होता रहे। अगर आप रिलेशनशिप में एंटर करेंगे तभी आप दोनों की लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आपको अचीव होगी। और अगर आप अपने पार्टनर से दूर बढ़ने का फैसला बना लेंगे, मूव ऑन करने का फैसला बना लेंगे, तभी आपको आपके करियर के अंदर काफी ज्यादा स्टेबिलिटी महसूस होगी। ठीक है, तो चॉइस आप कोई भी करें, आप अपनी लाइफ में काफी ज्यादा कंटेंटमेंट अब हासिल करने वाले हैं। आपकी शायद आपके पार्टनर से ये शिकायत थी कि आपके पार्टनर ने आपको कोई क्लोजर नहीं दिया, अब आपको हर एक सवाल का जवाब जरूर मिलेगा आपके पार्टनर से। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में है। देखिए, यहाँ पर मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि आप अपने पार्टनर के साथ इमोशनली काफी ज्यादा कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और आपके पार्टनर इमोशनली अनअवेलेबल होंगे। आपके पार्टनर के साथ आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बिल्कुल भी मैच होता हुआ मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। आपको ऐसा लगेगा कि आपके पार्टनर ना आपको छोड़कर बाकी जो उनके आसपास वाले लोग हैं उनके ऊपर ज्यादा एम्फसाइज कर रहे हैं, उन लोगों के ऊपर वो ज्यादा ध्यान दे रहे हैं और आपके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं। ये चीजें आपके अंदर एक फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी पैदा करने वाली हैं। आपके पार्टनर आपसे ये चीज कहेंगे कि वो अपने करियर को लेकर कोई फैसले बनाना चाहते हैं, वो अपने करियर को लेकर कुछ ज्यादा मोटिवेटेड है इस टाइम पर, उन्हें अपने करियर के रिगार्ड में कुछ अच्छी चीजें करनी है, उन्हें इसलिए वक्त चाहिए, लेकिन आपको इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आएगा। ठीक है, आपके पार्टनर जो आपसे चीजें कहने वाले हैं वो बिल्कुल ही सच्ची बात है, लेकिन आप में से कुछ लोग इस चीज के लिए तैयार हो जाएंगे कि हमें अपने पार्टनर को छोड़ना है क्योंकि हमारे पार्टनर की लाइफ में कोई और पर्सन है। एक गलतफहमी का शिकार आप लोग होने वाले हैं और बहुत स्ट्रांगली होंगे। आपको ऐसा लगेगा कि बाहर की कोई थर्ड पार्टी आपके रिलेशनशिप में एग्जिस्ट कर रही है और आप ना कुछ ऐसे फैसले बना सकते हैं जिससे कि आपका रिलेशनशिप हमेशा के लिए छिन्न-भिन्न हो जाए। ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर नजर आ रही हैं। अपने रिलेशनशिप को स्टेबल बनाने के लिए आपको थोड़ा सा अपने पार्टनर के ऊपर यकीन करना बहुत जरूरी है। अब ये मत कहिएगा कि मैम हमेशा हम ही अपने पार्टनर पर यकीन करें, कभी वो हमारा विश्वास जीतने की कोशिश तो करते नहीं हैं। ये सारी बातें मत कहिएगा, बिकॉज यहाँ पर सच में आपके पार्टनर करियर ओरिएंटेड मुझे नजर आ रहे हैं। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जी भी क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जो लोग सिंगल हैं। इस महीने में आपका कोई लव अफेयर स्टार्ट हो सकता है, वो एनर्जी बिल्कुल क्लियर है, लेकिन ये पर्सन जो आपको मिलेंगे वो आपकी वर्किंग प्लेस पर मिल सकते हैं। अगर आप काम नहीं करते हैं तो किसी ऐसी जगह पर मिलेंगे जहां पर मनी का एक्सचेंज होता है। जैसे कि हो सकता है कि वो आपको किसी बैंक में मिले या फिर वेस्टर्न यूनियन के किसी ऑफिस में मिले या फिर ऐसी किसी जगह पर जहां पर पैसों का एक्सचेंज होता है। ठीक है, इस पर्सन की फाइनेंशियल जो पोजीशन है वो आपसे काफी ज्यादा अच्छी होगी और ये पर्सन जो है ना ये आपको सपोर्ट करने वाले पर्सन होंगे। लेकिन अगर आप अपने एग्रेसिव नेचर, जो आपका बेसिक नेचर है, एरीज हैं आप, जो आपका बेसिक नेचर है वो इनके ऊपर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे ना तो ये पर्सन आपसे दूर भागना शुरू कर देंगे। तो अपने गुस्से को थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। इस पर्सन के ओपिनियंस को सुनना आपके लिए बेहद जरूरी है। अगर आप अरेंज मैरिज के फॉर्म में कोई रिश्ता देख रहे हैं तो ऐसा कोई भी रिश्ता आपको मिलता हुआ मुझे नजर नहीं आ रहा है। लव लाइफ के फॉर्म में जिसके साथ आपका रिलेशनशिप बन सकता है, उनके जो ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर मुझे नजर आ रहे हैं वो है कैप्रिकॉन, वर्गो और टॉरस। ओके, सो आई होप आपको ये एनर्जी बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। आइए अब हम जानते हैं कि ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है।
इस महीने में आपके करियर की एनर्जीज किस तरह की होंगी, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं एरीज पीपल, ये महीना आपके करियर के लिए किस तरह का रहने वाला है। तो पहला कार्ड है ईगो का कार्ड है। The next card over here is nine of pentacles का कार्ड है। The next card over here is ten of pentacles का कार्ड है। The next card is nine of fire का कार्ड है। The next card is king of fire का कार्ड है। The next card is seven of cups का कार्ड है। The next card is eight of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। करियर को लेकर बहुत ज्यादा आपको चिंता सताने वाली है। रात के टाइम पर आप ज्यादा बैठकर अपने करियर के बारे में सोचेंगे, ये चीज आपको अवॉइड करनी चाहिए। करियर की एनर्जीज कोई डिस्ट्रक्टिव एनर्जीज नहीं है कि आपके लाइफ के अंदर सब कुछ बिखर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। डिसीजंस बनाने थोड़े से यहाँ पर मुझे डिफिकल्ट नजर आ रहे हैं क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस होंगे आपके पास, कौन से ऑप्शन की तरफ बढ़ना है ये आपको समझ नहीं आएगा। अपने आसपास वाले लोगों पर ज्यादा यकीन करने की कोशिश मत कीजिएगा। जो भी फैसले बनाने हैं खुद से बनाने की कोशिश कीजिएगा। अपने करियर को लेकर मोटिवेटेड रहिएगा। एक डायरेक्शन में अगर आप मूव करना शुरू कर दे तो उसी डायरेक्शन में बढ़िएगा। अपने आप को काफी इंस्पायर्ड रखने की आपको जरूरत है। आपके एम्बिशंस मुझे बहुत ज्यादा हाई नजर आ रहे हैं। अपनी लाइफ में एक लीडरशिप रोल स्पेशली अपने करियर में आपको अदा करना है। आप लोगों को बताइए कि आप अपने करियर के बारे में क्या सोच रहे हैं या फिर आप जो भी स्टेप प्लान कर रहे हैं वो आप क्यों प्लान कर रहे हैं, उसे बहुत कंसोलिडेट होकर सामने रखिए और किसी के विजन से अपने विजन को चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर कोई पर्सन आपकी पीठ पीछे बात करता है तो करने दीजिए। आप अपने करियर के अंदर कुछ अच्छा ही कर रहे हैं तभी कोई पर्सन आपके पीठ पीछे बात कर रहा है। अपने कॉन्फिडेंस को रीगेन कीजिए, ठीक है। सेल्फ कॉन्फिडेंस की एनर्जीज में आपको रहने की जरूरत है। कोई भी एक्शन लेने से आपको घबराना नहीं है। अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपने करियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको खुद उठानी है। आपके करियर के अंदर जो भी मेजर चेंजेस होंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पर सबसे बड़ा चेंज ये नजर आ रहा है कि आपका इनकम का सोर्स बढ़ने वाला है। अगर आप जॉब करते हैं तो बिजनेस करेंगे साथ में, अगर बिजनेस ऑलरेडी कर रहे हैं आप तो कोई और साइड बिजनेस भी आप कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि आपका इनकम का सोर्स बढ़ेगा। तो आपके फाइनेंसेस में जिस भी तरह की इंप्रूवमेंट होगी वो किसी के साथ भी आपको शेयर नहीं करना है। आप अकेले में एंजॉय कीजिए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। आप अपनी फैमिली के लिए कुछ फाइनेंशियल सिक्योरिटी इकट्ठी करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। जो लोग फैमिली बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, आपका बिजनेस इस महीने में ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है। आप अपनी जो आपने अभी तक नॉलेज गेन की है अपने फैमिली बिजनेस से, वो आप किसी को पास ऑन करते हुए नजर आ रहे हैं या आपको कोई वो नॉलेज देने वाला है, ऐसी एनर्जीज नजर आ रही हैं। अपने आसपास वाले लोगों पर वैसे भी आपको ज्यादा यकीन नहीं रहने वाला है। उनसे आप वैसे ही कुछ पर्दा क्रिएट करके रखेंगे कि सामने वाले इंसान को पता ना लग सके कि आप अपने करियर में क्या कर रहे हैं।
लेकिन इन सब के साथ ना आपके अंदर एक ईगो डेवलप होती हुई भी मुझे नजर आ रही है। ईगो एक नेगेटिव एनर्जी होती है। ये एक टेस्ट होता है ईश्वर का कि जब आपकी लाइफ के अंदर जब सब चीज़ें स्टेबल हो रही हैं तब आप किस तरह से बिहेव करते हैं। अपने ईगो को डाउन रखिएगा, किसी को भी नीचा दिखाने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है किसी पर्सन ने आपको पास्ट में हर्ट किया हो, जब आपका लो टाइम था उस पर्सन ने आपका मजाक उड़ाया हो, लेट इट बी, आपको बिल्कुल उस तरह से बिहेव नहीं करना है। इस बात के लिए अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर लीजिए। ओके, सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी हेल्थ की एनर्जीज किस तरह की होंगी, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा, आइए जानते हैं एरीज पीपल। तो पहला कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, द नेक्स्ट इज ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है, the next card is five of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर page of pentacles, sorry page of swords का कार्ड है। यहाँ पर एक चीज बहुत क्लियरली नजर आ रही है कि इस महीने में आप अपनी हेल्थ पर खुद खर्चा करने वाले हैं। मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि आप अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करना चाहेंगे और आपके लॉजिक्स थोड़े डिफरेंट होंगे और इसकी वजह से आप कुछ पैसे अपने हेल्थ के ऊपर स्पेंड करने वाले हैं, जिसके रिगार्ड में जो आपके आसपास वाले लोग हैं ना वो आपसे एग्री नहीं करेंगे। आपके आसपास वाले लोगों को ये चीज़ महसूस होगी कि आप फजूल खर्ची कर रहे हैं। आप अपने लॉजिक्स के अकॉर्डिंग चलिएगा। आप पैसा स्पेंड करना चाहते हैं, जो आपने पैसे कमाए हैं अगर आप वो स्पेंड कर रहे हैं कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। पेरेंट्स के ऊपर किसी तरीके का कोई बर्डन मत डालिएगा। अपने तरीके से अपनी हेल्थ को आप इम्प्रूव करेंगे तो बहुत ही अच्छी बात है। पैसे जो आप स्पेंड करेंगे वो वेस्ट नहीं होने वाले हैं, ठीक है। किसी के साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखिए अपनी हेल्थ को लेकर, किसी और का कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। बॉडी आपकी, आपको पता है कि अपनी हेल्थ को किस तरह से इम्प्रूव करना है, बट वो इम्प्रूवमेंट वाली एनर्जीज नजर आ रही है। जिस भी तरीके से आप सोचने वाले हैं उस तरीके से आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी। ओके, सो आई होप आपको आपकी हेल्थ की एनर्जीज भी क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं कि ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहने वाला है। क्या इस महीने में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर पाएंगे? क्या इस महीने में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? यहाँ पर नाइट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, the next card is ten of fire का कार्ड है, the next card is balance का कार्ड है, the next card over here is awakening का कार्ड है, the next card over here is king of swords का कार्ड है, the next card is ace of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर क्वीन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। देखिए, अगर मैं बात करूं इस महीने की इन्वेस्टमेंट की, तो आप ना अपने आप को प्रिपेयर ही नहीं कर पाएंगे कि आपको इन्वेस्टमेंट करनी है। आप बहुत ज़्यादा अपने आप को स्टक फील करेंगे। एक तरफ आपका मन कहेगा कि आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, दूसरी जगह आप ये सोचेंगे कि कहीं इन्वेस्टमेंट करके आप किसी बर्डन सिचुएशन का शिकार ना हो जाएं। पास्ट में शायद आपने कुछ इन्वेस्टमेंट की थी, उसका आपको कुछ अच्छा रिजल्ट नहीं मिला, उस चीज़ को दिमाग में रखते हुए आप इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार नहीं होंगे। बट आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकली सोचना चाहिए, अपने एक्सपीरियंस को इम्प्लीमेंट करके आप इस महीने में छोटे अमाउंट की इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो आपको बहुत सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स देंगी। इस टाइम पर की गई इन्वेस्टमेंट आपको फ्यूचर में बहुत अच्छे रिवॉर्ड देने वाली है। आपको पछतावा बिल्कुल नहीं होगा इस टाइम की की गई इन्वेस्टमेंट का। थोड़ा सा बैलेंस होकर चलिएगा, ठीक है। पहले जो गलतियां आपने की हैं वो गलतियां आपको नहीं दोहरानी है। आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करना। म्यूचुअल फंड्स आप खोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैं बात करूं घर लेने की, तो इस महीने में आप घर डेफिनेटली ले सकते हैं, लेकिन आपके इर्द गिर्द वाले लोग ना आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करने वाले हैं कि आपको घर लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। हो सकता है कि आपकी फैमिली के ही कुछ लोग ऐसे हों जो आपसे ये चीज़ कहें कि इस टाइम पर अगर आप अपने फाइनेंसेस को घर लेने में स्पेंड करेंगे तो शायद आपके फ्यूचर के लिए कुछ नहीं बचेगा। किसी की बात सुनने की ज़रूरत नहीं है। इस मंथ में आप अगर जितना ज़्यादा दूसरों की बात अपने घर बनाने के केस में सुनेंगे, उतना ज़्यादा ना आप डाउन महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि नहीं, आप ये चीज़ कर ही नहीं पाएंगे। आप प्रैक्टिकल होकर चलिए। इस महीने में आप अपना घर बना सकते हैं, आप, आप कोई बना बनाया घर ले सकते हैं, कोई फ्लैट लेना चाहते हैं फ्लैट ले सकते हैं, घर बनाना स्टार्ट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, कोई कॉमर्शियल लैंड लेना चाहते हैं वो भी आप ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कोई शॉप खोलना चाहते हैं, कोई गैराज खोलना चाहते हैं, कोई सलून खोलना चाहते हैं, कोई इंस्टीट्यूट खोलना चाहते हैं, उसके लिए लैंड लेना चाहते हैं या शॉप लेना चाहते हैं, ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो आई होप आपको आपके इन्वेस्टमेंट की एनर्जीज बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। आइए अब हम जानते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का रहने वाला है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा। यहाँ पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड है, then is page of swords का कार्ड है, then is knight of pentacles का कार्ड है, then is eight of fire का कार्ड है, the next card is six of fire का कार्ड है, then is four of cups का कार्ड है, then is seven of fire का कार्ड है and bottom of the deck पर द लवर्स का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, मुझे तो ऐसा नजर आ रहा है कि आप क्रॉस रोड की सिचुएशन पर रहने वाले हैं। आपको खुद पर ही भरोसा नहीं होगा कि आप ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्लियर कर भी लेंगे। ये डिसकंटेंटमेंट और बोर्डम की जो एनर्जीज है, इससे बाहर निकलने की कोशिश कीजिए। अपने आप को कोसना बंद कीजिए, अपने साथ जो आपके ट्रस्ट इश्यूज हैं उन्हें रिजॉल्व कीजिए। ठीक है, आपने ठीक है पहले एग्जाम दिया, आप क्लियर नहीं कर पाए, लेकिन उससे एटलीस्ट आपने कोई एक्सपीरियंस तो गेन किया है ना, उस एक्सपीरियंस को इम्प्लीमेंट कीजिए, अपने इमोशंस को साइड में रखिए, लॉजिकली पढ़ाई कीजिए। ठीक है, लॉयल्टी, डेडिकेशन, से अगर पढ़ाई करेंगे तो डेफिनेटली आपको अच्छे रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं। इस महीने में आपको कोई गाइडेंस देने वाला है आपकी पढ़ाई के रिगार्ड में, कोई पर्सन आपको सोशल मीडिया के थ्रू मिल सकता है, कोई गाइड आपको मिल सकता है जो आपको आपकी पढ़ाई के रिगार्ड में गाइडेंस देगा। इस महीने में आपको डेफिनेटली अपना कॉम्पिटिटिव एग्जाम बहुत प्रैक्टिकल तरीके से पढ़ाई करने के बाद देना चाहिए, उसमें आपको सक्सेस हासिल होगी। ठीक है, अगर आप कोई ऐसा एग्जाम दे रहे हैं जिसमें डायरेक्टली आपकी जॉब लग सकती है तो उस एग्जाम की भी तैयारी करके ही आपको एग्जाम देना है। ऐसा नहीं है कि आप भगवान भरोसे जाकर एग्जाम में बैठ जाएं और वो एग्जाम क्लियर हो जाएगा क्योंकि यूनिवर्सल एनर्जीज आपको सपोर्ट कर रही हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, आप मेहनत करेंगे, अपने आप को इस डिसकंटेंटमेंट की एनर्जी से बाहर निकालेंगे, तभी आपका ये एग्जाम क्लियर हो सकता है। और आप में से कुछ लोग जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, आप माने चाहे ना माने, इस महीने में आपका वो एग्जाम भी क्लियर डेफिनेटली हो सकता है। बहुत शार्प एनर्जीज यहाँ पर नजर आ रही हैं। सो आई होप आपको ये एनर्जीज भी बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी एरीज पीपल। आइए अब हम जानते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। यहाँ पर असेंशन का कार्ड है, the next card is cloak of wisdom का कार्ड है, the next card over here is Lord Shiv का कार्ड है, the next card is sacred self का कार्ड है, the next card over here is divine healing का कार्ड है and bottom of the deck पर हार्ट अवेकनिंग का कार्ड है। देखिए, इस महीने में आपकी असेंशन होने वाली है, इसलिए अपने सोल के साथ एक गहरा कनेक्शन बनाइए, खुद के साथ ट्रू रहिए, अपनी सोल को जानने की कोशिश कीजिए। जो आपको आपकी लाइफ के अंदर अंधकार नजर आ रहा है वो अंधकार बाहर है, आपके अंदर नहीं है। आपके अंदर लाइट है, उसके साथ कनेक्शन बनाने की कोशिश कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आप मेडिटेशन कीजिए, आपकी असेंशन डेफिनेटली होगी। इस महीने में आपको ऑलरेडी पता है जो चीज़ें आप बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं ना, उनके जवाब आपको आपके अंदर से मिलेंगे। तो इसलिए जो ये कालचक्र में परिवर्तन हो रहा है उसको समझने के लिए आपको खुद से गहरा कनेक्शन बनाना है। अपने जुपिटर को एनहांस कीजिए। थर्सडे के दिन पर आप पीले रंग की चीज़ों का दान कीजिए। आप चने की दाल का दान कर सकते हैं, आप गांठ वाली हल्दी का दान कर सकते हैं, बादाम की गिरी का दान कर सकते हैं, एक गिरी, तीन गिरी, पांच गिरी, सात गिरी, नौ गिरी, अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग आप दान कर सकते हैं। आप केले का दान कर सकते हैं। केला सेवन नहीं करना है थर्सडे के दिन पर, क्योंकि उस दिन केले की पूजा की जाती है। आप दान जरूर कर सकते हैं। थर्सडे के दिन पर आप पीले रंग के कपड़े डालिए, आप पीले रंग का टीका लगाइए, हल्दी का टीका लगा सकते हैं, केसर का टीका लगा सकते हैं, चंदन का टीका लगा सकते हैं। उससे आपका जो जुपिटर जो है वो एनहांस होगा और उससे आपकी जो सोल लेवल पर असेंशन होनी चाहिए वो होनी स्टार्ट हो जाएगी। आपको इस पूरे मंथ में भगवान शिव की आराधना करनी है, भगवान शिव के मूल मंत्रों का जाप करना है, ओम नमः शिवाय का आप जाप कर सकते हैं। उससे क्या है, आपके जो मैस्कुलाइन तत्व है, हर इंसान के अंदर फेमिनाइन और मैस्कुलाइन दोनों तत्व होते हैं, जो मैस्कुलाइन तत्व है वो बढ़ेगा और आपको अपनी लाइफ में ना स्टेप्स लेने में आसानी होगी। आपको भी ईश्वर ने कुछ बहुत ही बेहतरीन गिफ्ट्स दिए हैं, आप उन गिफ्ट्स को समझ नहीं पा रहे हैं। उन गिफ्ट्स को समझने के लिए भी आपको मेडिटेशन तो करनी ही है, लेकिन मंडे के दिन पर आपको व्हाइट रंग की चीज़ों का दान करना चाहिए। आप चावल का दान कर सकते हैं, चीनी का दान कर सकते हैं, दूध का दान कर सकते हैं, शिवलिंग पर आप दूध चढ़ा कर आ सकते हैं या जल चढ़ा कर आ सकते हैं। उससे क्या होगा, लाइफ में टेंशन्स कम होंगी। दूसरी चीज, आपको ना अपनी लाइफ में क्लैरिटी मिलेगी। यहाँ पर डिवाइन हीलिंग का कार्ड है, आपको अपने हार्ट चक्रा पर फोकस करना, अपने हार्ट चक्रा पर मेडिटेट करना है, आपको खुद को रिचार्ज करना है, हील करना है, अपने हार्ट चक्रा को ओपन करना है। आपको ईश्वर ने इतना सारा एक्सपीरियंस दिया है, वो किस लिए दिया है? आपके खुद के लिए नहीं दिया, आप दूसरों की भी मदद कर पाएंगे, लेकिन पहले अपने मन से वो शक, वो दुविधा आपको निकालनी पड़ेगी। अगेन आपको अपने हार्ट चक्रा को ओपन करने की ज़रूरत है, आपको एक्सेप्टेंस की एनर्जीज में आने की ज़रूरत है। जो कुछ भी जीवन में हो रहा है उस पर सवाल आपको नहीं उठाने हैं। आपका यूनिवर्स के साथ गिव एंड रिसीव बैलेंस में होने वाला है। अपने हार्ट चक्रा को ओपन रखिए, ठीक है। ईश्वर से ज़्यादा सवाल मत पूछिए। सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आइए अब हम जानते हैं कि इस महीने में डिवाइन आपको क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या मैसेजेस हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। इस महीने में डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, डिवाइन की तरफ से क्या ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है आंसरिंग द कॉल का कार्ड है। The next card is voyage of the heart का कार्ड है। The next card is solitude का कार्ड है। The next card over here is stepping into power का कार्ड है। The next card over here is taking shelter का कार्ड है। And bottom of the deck पर प्रोटेक्टेड बाय एंजल्स का कार्ड है। देखिए, आपकी शायद ना ईश्वर से ये शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है कि ईश्वर आपकी प्रार्थनाओं का जवाब नहीं देते हैं, लेकिन इस महीने में आपको आपकी सभी प्रार्थनाओं का जवाब मिलने वाला है। आपको वो सब चीज़ें अपने जीवन में मिलेंगी जो आप इतने टाइम से भगवान से मांग रहे हैं। लेकिन डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि कुछ टाइम अकेले में बताइए, आपको खुद को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अपनी लाइफ में शांति का अनुभव आप तभी कर पाएंगे जब अकेले में कुछ टाइम बिताएंगे। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं, आगे बढ़ने से आपको हिचकिचाना नहीं है। आप जिन सवालों के जवाब बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं उन सवालों के जवाब आपके अंदर ही हैं। ये आपको आपके मोड ऑफ एक्शन में भी बताया गया है और यहाँ पर डिवाइन भी आपको ये मैसेज दे रहे हैं। तो अपनी सोल के साथ एक गहरा कनेक्शन बनाइए। अपनी लाइफ में जहाँ पर भी आप स्टक फील करते हैं वहाँ पर आप एंजल से मदद मांगिए। एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, एंजल्स आपको गाइडेंस ज़रूर देंगे और बहुत जल्द आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आपको मिलने वाली हैं। अपने थॉट्स को पॉजिटिवली चैनलाइज कीजिए। जिस तरह की एनर्जीज आप यूनिवर्स की तरफ को सेंड करते हैं उसी तरीके की एनर्जीज आपके पास वापस आती हैं। तो पॉजिटिविटी और प्यार ही सेंड कीजिए ताकि आपको भी वही रिसीव हो। So I hope Aries people ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने लाइफ के डिफरेंट स्फीयर्स को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.